गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि GNDU की किन किन क्लासेस के रिज़ल्ट पब्लिश हुए हैं और अब तक GNDU और सेमेस्टर एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट को लेकर क्या क्या अपडेट्स हैं। जैसा कि हमने आपको पहले बता दिया था कि 15 मार्च तक बहुत सारी क्लासेस के रिज़ल्ट एक साथ पब्लिश होंगे और वैसा ही हुआ है। तो सेम आपको हम प्रॉपर अपडेट दे रहे हैं इस चैनल के ज़रिए। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें। तो जल्दी से हम आपको फाइनल रिज़ल्ट वाले पेज पे लेके चलते हैं। तो ये फाइनल रिज़ल्ट वाले पेज पे हम आ गए हैं। सबसे पहले हम एयर पे क्लिक करेंगे, 2022 को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद मंथ पे हम क्लिक करेंगे, दिसंबर को आपने सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कोर्स टाइप पे आपने क्लिक करना है और ये आपके सामने दो ऑप्शन आ गए हैं, पास कोर्स और C B E S new. Pass course में उन क्लासेस के रिज़ल्ट आते हैं उन स्टूडेंट्स के जो एफिलेटेड कॉलेजेस से हों जो GNDU के अंडर आते हैं, और CBES new में उन क्लासेस के रिज़ल्ट आते हैं जो GNDU University Amritsar में स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हम पास कोर्स पे क्लिक करते हैं, उसके बाद सिलेक्ट क्लास पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सभी क्लासेस शो होने लग पड़ेंगी जिन जिन क्लासेस का और सेमेस्टर का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। तो हमने आपको पहले बता दिया था कि 14-15 मार्च तक बहुत सारी क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश होने हैं और ऐसा ही हुआ, बहुत सारी क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश हो गए हैं। ओवरऑल 90 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश हो गए हैं। दो दिन पहले पास कोर्स में सिर्फ 30 प्लस क्लासेस के रिजल्ट ही पब्लिश हुए थे, 30-35 क्लासेस के। अब यहाँ पर 90 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश हो चुके हैं GNDU और सेमेस्टर एग्जाम्स के, जिनमें BA क्लास का भी रिजल्ट भी आ गया है, BBA का भी आ गया है, BCA class का भी आ गया है, BSc का भी आ गया है, MA की भी कुछ क्लासेस हैं, BBOK की भी बहुत सारी क्लासेस हैं। तो टोटल 90 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश हो चुके हैं। ओवरऑल 150 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश होने हैं पास कोर्स वाली साइड। और अब आपको बता दें कि पेंडिंग रिजल्ट डेली आते रहेंगे किसी ना किसी क्लास के, बहुत सारे क्लासेस के एक साथ। और 25 मार्च तक 90% रिजल्ट पब्लिश हो जाएंगे GNDU और सेमेस्टर एग्जाम्स के पास कोर्स वाली साइड, जो एफिलेटेड कॉलेजेस GNDU के अंडर आते हैं उन स्टूडेंट्स के। तो आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है, आपके रिजल्ट डेली आ रहे हैं और साथ-साथ में हम आपको अपडेट दे रहे हैं। सबसे पहले फर्स्ट सेमेस्टर के रिजल्ट आ रहे हैं, उसके बाद थर्ड सेमेस्टर वालों के आएंगे और उसके बाद फिफ्थ सेमेस्टर वालों को। तो आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है, डेली रिजल्ट आ रहे हैं और साथ-साथ में हम आपको अपडेट दे रहे हैं। उसके बाद हम चलते हैं CBES new वाले ऑप्शन पे। उसके बाद सिलेक्ट क्लास पे हम क्लिक करेंगे। तो कुछ दिनों से इनके रिज़ल्ट कम आ रहे हैं, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था। 10 मार्च तक हमने आपको पहले बता दिया था कि अब से जो CBES new वाली साइड है उन स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट कम आएंगे और पास कोर्स वाले सेक्शन वाले क्लासेस के रिज़ल्ट बहुत तेज़ी से आएंगे, और वैसा ही हुआ है। और CBES new वाली साइड 90 प्लस क्लासेस के रिजल्ट इधर भी पब्लिश हो चुके हैं। टोटल 160 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश होने हैं। तो अभी तक दोनों दोनों साइड 90 90 प्लस क्लासेस के हो गए हैं। CBES new वालों के रिजल्ट ज़्यादातर 25 मार्च के बाद आएंगे, क्योंकि 25 मार्च तक पास कोर्स वालों के 90% रिजल्ट पब्लिश कर देने हैं GNDU ने। मतलब कि 130 प्लस क्लासेस के रिजल्ट उधर पब्लिश हो जाएंगे 150 में से, और जो 20 क्लासेस के बचेंगे वो 25 मार्च के बाद आएंगे। और CBES new वाली साइड, इस साइड अभी तक 90 प्लस क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश हुए हैं, 160 प्लस टोटल क्लासेस हैं। 25 मार्च तक एक दो एक दो क्लासेस के रिजल्ट ही आएंगे और 25 मार्च के बाद 31 मार्च तक CBES new वालों के एक साथ बहुत सारी क्लासेस के रिजल्ट पब्लिश होंगे। तो इन स्टूडेंट्स को थोड़ा वेट करना पड़ेगा और जैसे ही किसी क्लास का रिजल्ट आता है हम आपको साथ साथ में अपडेट दे रहे हैं। तो ये थी अब तक अपडेट GNDU Odd Semester Exams को लेकर। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी फ्रेंड्स के साथ। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया तो, क्योंकि GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी। और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.